तो उसके लिए मैंने 5kg सुगर लिया है और इसमें मैंने 8 लेमन का जूस डाला है और 1 ग्लास वाटर डाला है यह मेरा लेमन जूस है तो आप देख रहे हूं सक्कर को किस तरह से मैंने पूरी तरफ पिगला दिया है इस तरह से वैक्स तैयार हो रहा है पहले यह पत्ली चास् आपको continue इसको हिलाते रहना है ताकि यह नीची से लगे सुगर को इस तरह से चलाएंगे आप देख रहे हूं सुगर का कलर कैसे चेंज हो रहा है और इसकी चेकिंग कैसे करेंगे हमारा वैक्स रेडी हो आ या नहीं काटोरे में पानी लेंगे तीं-चार ड्रॉप हमारा वैक्स बन के रेडी है तेस्टिं के लिए एक वैउल में पानी लेंगे उसमें दो तीन बुन्दे हम लोग वैक्स की डालेंगे और यह वैक्स रेडी है इसको एप्लिकेशन करके भी मैं आपको दिखा देते हूं यह देके डारिक्शन बाइस करेंगे और यह हमारा आप